जिले के रनो थाना चेतर के दंदेरा गाउं के एक मकान में शनिवार सुभा रखे लगबख एक दरजन इल्पीजी गैस सिलंडरों में आग भड़क गई एक साथ हुए गैस सिलंडर के धमांकों के चलते मकान चतिग्रस होकर गिर गया गैस सिलंडर में हुए ब्लास्ट इसे भड़की आग ने स्कूल वैन को भी अपनी चपेट में ले लिया सूशना के बाद नौ थाना पोलिस ने फार ब्रिगेट की मदद से आग पर काबू पा लिया मकान मालिक सही वक्त पर भागने में सफल रहा इसलिए उसकी जान बच गई साथसे में कोई जन्हानी नहीं हुई है बताया जा रहा है कि दुकान के ओपर से गुजरने वाली हाई टेंशन लाइट से स्पार्क होने के कारण हुआ है